है वेल्के बैक आयम दर्में सर्फ्राम डिर्स से निचों डाक्र मुखरीन का दली मेरे प्यारे बच्चे बहुत दिन से बच्चों का डिमांड रहे कि सर अंगरे जी बोलने कर टिए उस पॉताऊ कैसे हाव टूपीग इंगलीश कैसे इंगलीश बोले तो सबसे पहले दो बा है क्या स्थिति प्रेजेंट से क्या है मैं आपको आज तीन टिप्स दे रहा हूं कमात्र तीन टिप्स के सहारे अगर आप बाड़ी के से पूरा भीडियो देख लिया तो इस तीन टिप्स के माद्यम से आपको अंगरजी बोलना काफी असान हो जागा आप इजी हमें आज से अगरी जी बोलना सीख जाओगे सबसे पहले चीज आप अपने मेकनिजम मोई समझिए कि आप अपने बाटी को जानते हो आप अपने नेचर को जानते हो सबसे पहला चीज क्या है कि हम लोगा speaking करने के लिए आपको अपने से मैं पर्च ला रहा हूं जैसे मालो यह आपका स्क आप इसको फिल करो, आप जब समझ जाओगे तो आज से भीजी बोलना आपके आपका आपका वोकल कोड है, क्या राबू कोड है, यहां से लोग आवाज निकालते हैं, एगया टंग, एगया आईस, एगया उपका लिप्स हो गया, राइट, तो यह आपके सारे पाथ हो गया, lips है teeth है यह teeth हो गया right यह tongue हो गया right तो यह tongue है teeth है देखो यह teeth हो गया tongue right eyes ear ठीक है lips अब जो भी चीज़ हम बोलते हैं आखी हम लोग क्या करते हैं कि आसपास के महौल को डूणते हैं तो आप देखो यह आसपास के आपके इन्वार्मेंट है तो आसपास के लोगों को हम लोग कोसिस करते हैं कि लोगों को सुधार है और हम लोग क्या करते हैं कि अपने पार्टनर से अपने दोस्तों से कहते हैं कि मिलकर अंग्रेजी बोला जाए आपने एक लाइन बोला वो ब तो अधिक तो बोलना आपकी लॉलीपॉप हो जागा और आज से अग्रेशी बोलना जागा बस तीन टिप्स को देखो पहला टिप्स क्या कहता है सबसे पहला काम इस वोकल कोड के माध्ण हम से आप अपने कान का प्रयोग करें जादा-जादा सबसे पहला काम है कि लिशन का प्रियोग करें आप कोई भी चीज सुनने का प्रयास करें जब आप सुनोगे कैसे सुने सर तो सबसे पहला ऐसा एड़ फोन लीजिए एड़ फोन को यहां लगाईए और लगाने के बाद कोई भी मोवाइल हो मॉवाइल में आज कर बहुत सारे रासवा टीवी हो गया बहुत सुनोंगे तो आख बंद करके अब जर्म किजिए कि आखिरी क्या बोल रहा है आज पास के बाता बरन से दूर हो जाए और एक एक वर्ड को एक शाउंड को एक लेटर को एक संटेंस को बड़े बारीगी से सुनिए जो आप सुनेंगे तो सुनने के बाद आपका दिमाग काम क कि हेड़फून जब लगा लोगे तो आज पास के बाता बरन से हट जाओगे और सांती से सुने जब छोटे बच्चे थे न तो आप साइंटिफिक एपरोच में दे रहा हूं जब छोटे बच्चे थे तो सबसे पहले कैसे सिखा था क्या स्कूल में गए थे क्या कॉलेज मे दादा निकालना सुरू किये यानि आपने चीजों को एड़ेजस्ट किया आप पहले सुनने का प्रयास करें क्योंकि बच्चपन से आज तक सुनने के आत लगी है हम लोग सुनते नहीं बस अंग्रेजी बोलना चाहते हैं सुनने का ध्यान यह थे सबसे पहले आज से क्या क अंग्रेजी आप सुनने का प्रयास करें अंग्रेज बोलो भारतिये बोलो क्योंकि एक तंग आपका नहीं है mother tongue नहीं है, इसलिए Indian English बोलो, free style बोलो, कोई style मारने की जोट नहीं है तो हमने क्या कहा, Lition करें अंग्रेजी को more and more सुने number two, number two क्या करना है जब आपने Lition किया उसके बाद सबसे पहला काम करना है कि से सुन तो रहें, लेकिन दूसरा काम क्या करो, क्या आप मार्केट से कोई किताब खरीद लो, right आपने आप कान का प्रोग्द कर लिया चुकि अंदर जाने का ही माध्य में दूसा माध्य में आइस आप अपनी आखों से इस किताब को बोल करके पहो यानि आप रीड करो रीड कैसे करो भाई स्पीक, यानि सबसे पहला चीज़े है, जैसे माल लो एक किताब है यह DSL का है बूक है, जैसे माल लो बूक है, ट्रिकी वोकाबलरी, तो आप इसको ले लो, और बोल करके पहो, जब आप बोल करके पहो इंटेग्रेशन, पान प्रेसियेंट, ब्रीशल सब्लिकेंट, तो आप बोल करके पहो, important words for exam तो आप किसी इसको बोल करके पहो जब आप बोल करके पहोगे तो वो चीज़ क्या होगा आपको, याद हो जाएगा जब आप बोल करके पहेंगे तो उसका pronunciation clear होगा दिमाग उसको capture करने का प्रयास करेगा, दिमाग उसको adjust करने का प्रयास करेगा तो हमने क्या कहा पहले चीज़ों को सुनना सिखिए फिर आप जो को read करे, speak करे यानि आप बोल करके आप पहो कितना दिरसर तो listen करो कम सब्सक्राइब आदे गंते, read करो speak कम सब्सक्राइब हाफ है ना, तो सुनो, बोलो, पहकर के बोलो, तब आप दो काम कर लिए, तिस्रा काम करना है, वह आप समझेए, और वो है, ठिंक, जब आप जो पहे हो, जो आप सुने हो, उस पर बिचार करिए, अपना दिमाग नहीं, भाई, हमने रासवा के बारे में स किस दिन में होगा, एक दिन से नहीं, भाई, बच्पन से आज तक, कम सब्सक्राइब दो साल से, चार साल साथ सोच रहे हो, अगरी जी, बोलूँगा, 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 बट आज तक नहीं बोल पाये न, कहीन कहीन है न, तो उस कमी को दूर करने का प्रयास कर र लो, कहानी किताब चंपक लेलो, कोई भी किताब तुम्हारे पास अवेलेबल हो, उस किताब को लेलो, अंग्रेजी में लिखा होना चाहिए, आप लेकर कि बस दस मिनट, बिस मिनट, आदा खंटा, चिला के पहो, गला फालो, जब गला फाल के पहो गए, तो आपके अंदर आइडियास आएंगे, फिर आख बंद करो, ठिंक करो, सुनो, ठिंक करो, स्पीक, रिट करो, ठिंक करो, तो दोनों पॉइंट क्या निगा, ठिंक करो, जब तीन पॉइंट आपका हो जाएगा, तो यहां से वोकल कॉर्ड, जब आप बोलोगे, तो यह वोकल कॉर्ड अड़ करने ज़र लो प्रणाउंसी ऐस एंडी अश्रों कि使いरु लूंसी यह ऐसं। नहीं होता है प्रनॉंसी कि ही आप्राइ सिएशन प्रोन इंश्रों कूल करल हो इस सुझेशन इसलगा किसी ऑफना आधे भाग में हिंदी और आधे भाग में इंग्लिस अपने आप में एड़ेस्ट करेगा और फिर माइंड में दो बॉक्स बन जागा और अटोमेटिक यहां से फिर निकलना सुरू होगा और चौथा पॉइंट आपका यह तीन पॉइंट में हो गया अब इस तीनों पॉइं अग्रेजी बोलना आपके लिए आसान हो जाएगा किसी बीचीज को करते हैं तो उसके जय पर हिट करते हैं हम लोग कोचिंग करते हैं कोशिगेवाला क्या करेगा कि आई है खंकना आप शुरू करो उसे न्यां जांक बूली हैं आप अंग्रे जी बोलना चाहते हो लोंक बोलते हैं कि बीयर live लो महाल कहां से लाएं, आप नहीं बोलते, किसी दुस्रे को कहां से बुलवाएंगी, सबसे पहला चीज है, महाल नहीं मिलेगा, दारूपी यह से नहीं होगा, होगा कैसे, जड़ पे काम करने से, मेरे दोस्त, सबसे पहले जड़ पे काम करो, सुनू, बोलो, अगर जिरोत तो लिख भी सकते हो, लेकिन तीन पॉइंट समझो, लिशन, रीड एंड थिंग, फिर आपका स्पोकें त्यार हो जागा, और फिर आप आज से कितने जिन करना है सर, कम से कम करना है, दो से थी मंस, टू टू थी मंस करोगे, तो आपके अंदर ऑटोमेटिक इंग्लिस के सेंट आने सुरू हो जाएंगे, तिसा पॉइंट, अब एक से साथ एक पॉइंट बोनस दे रहा हूं, उस बोनस उस मजिया, जब आपके पास इतना कला आ जाए, क्या पह सकते हो, सोच सकते हो, ठिंक कर सकते हो, तब अगला काम करना है, छोटे छोटे संटेंस नहीं, छोटे सभ्स देना, तो चमच नहीं, आस स्मून मंगो, क्या टोरी देना, वाउल कहो, प्लेंस कहो, तो जब आप चेर्स कहो, कूर्सी मत कहो, चेर्स कहो, तो जब आप अंगरेजी के छोटे छोटे ऺयोड़्स प्रियोब करोगे, हैना इंटेग्रेशन का पुर्व करो, गभर्मे कि अप्रियों करते होगों देंड दो दो खांगो दो तो शासे च्राइब की सरो हो टो जब आप आप स्ब्सक्राइब स्वार्ट दो करोगे सब द्सक्राइब ध्टेरा ओ डो च्साएब नुरुग照 करोगे तो दिरे ठीकिए इस तरा साथ बताइए मुझे कमेंट करके एंग्रीजिक में Mensch को उपके सान को करना हैं एक आपको जड y and less दूर करनी है तो में संप्नाव करेंगे में और से भीडियो दीए इस दिए इस चेनल पर तॉ आप इस आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूंगा आप से उनको बहुत धन्यवाद